ब्राता आपने उचित पत्त का चुनाव किया है मैं प्रथम पंच भूत शिवलिंग के निकट पहुँचने में आपकी सहायता करूँगा सबर रही है शीगर बताईये मुझे कि वो सर्व प्रथम कहां जाएंगे नहीं भाखन जी उनका पीछा नहीं करिये अपितु उन्हें वहां ले चलिये जहां आप उन्हें ले जाना चाहते हैं क्यों हम क्यों ले जाएं ये कैसा प्रश्न है उनकी सफलता में ही तो आपकी भी सफलता चुपी है उनका कड़ा पूर्ण नहीं हुआ कि आपका उदेशे भी पूर्ण हो जाएगा फिर असुर समराट का पुरसकार आपके हाथों में होगा क्यों सत्य कहा न मैंने और इस अवदी में आप भ्राता की बारे में सब कुछ ग्याद भी कर लेंगे जिसका वचन तो मैंने आपको पहले ही दिया था शत्रु को उसकी संपूर्णता में जानना हो तो उसके बाहुबर उसकी मानसिक और आत्म शक्ती का पूर्ण परिक्षन करना चाहिए ना उचित कहा सर्व प्रथम बाव भल का परिक्षन कर लेता हूँ बस ये बात आईए सबसे निगट पंच भूच्थान कौन सा है नदी स्वर्ण मुख के तट पर श्रीकाल हस्ती श्रीकाल हस्ती मैंने अपना वचन निभा दिया तो अब मुझ से और किसी सहायता की आशा मत करना चलिए मुशक जी जी प्रभू तुम दोनों ऐसे खड़े मत रहो चलो शीगर जाकर स्वर्ण मुख नदी की ओर मोड़ो उन्हें जा मैं उनके जीवन के सबसे बड़ी चनोती उनके सामने प्रस्तुत करूँगा प्रभू इनके मन में तो कुमार कार्तिके के प्रतिक केवल शत्रू भाव है मुझे कुछ नहीं करना मुशक जी क्योंकि भ्राता की परिक्षा लेते लेते ये स्वयम उनकी दिव्यता से परिचित होकर उनका भक्त बनेगा अर्थात ये तो सरल कार्य है जो विकट है वो है भ्राता को विवाह के लिए मनाना उसका होची तो पाई सोचना होगा मुझे ये आपके भूत और भविष्य दोनों का संकेत है जो आप पर शिग्रुजागर होगा देवी मैं आप दोनों को एक वचन देता कि आपके अगले जनम में जब सभी परिस्तितियां उचित होंगी मैं आप दोनों से विवाह अवश्य करेंगा वो पून रूप से अपने पिता के ही समान है उन्हीं के समान पराकर्मी और अपने कर्टा व्यके प्रती पून रूप से समर्पित है मेरा पुत्र अपने पिता के समान अपने मस्तक पर थ्रिपुन धारट करता है वो उसके नेत्र भी अपने पिता के समान देप्य और तेजपून देव सेना पती अब हम किस मार्क का चैन करें यह जो तक्षिनी पश्चिम के और जा रहा है या फिर यह जो तक्षिनी पूरब के और जा रहा है वहां कोई स्वर सुनाई दिया मुझे प्रभू आज्या दे प्रथम पंच भूत स्थान इसी दिशा में है हमें शिग्रता करनी चाहिए हमें ये तो ग्यात हो गया कि हमें किस दिशा में जाना चाहिए जमा करें प्रभू किन्तु कदाचित ये मार्ग अधिकुत्तम होगा हे स्वामिना था मैंने अभी कुछ रिशी मूनियों को उस दिशा में जाते देखा था और हां वो कह रहे थे कि वो पंच भूत की दिशा में गया है तो अवश्य वो स्थान उसी दिशा में होका हमें शीग्र नीचे की और बनना चाहिए उच्छे थे आईए हो गया मारा कार सफल हो गया प्रभू ये दोनों इतना करने में तो सफल हुए उनके स्वर्णमुख नदी के तट पर पहुँचने पर शेशकार्य तो आपको करना है मुशक जी मुझे प्रभू जब भाता भागन के कारण वहाँ पहुँचने जा रहे है तब आप मुझे भी शीगर श्रीकाल हस्ती ले चलिए जी प्रभू जी जी प्र Allen उनके सुझब को मुझे तर्णमुख जी ज जी झלड़ जी जीए कि अ, थावD हम इतने समय से इस मार्क पर चल रहे हैं तो उन रिशिमुनियों से भेंट क्यों नहीं हुई अब तक जिने वीरवावु ने देखा था और यहां यदि रिशिमुनियों थे भी तो भी वो पंच भूद स्थान को लेकर वारतालाब कैसे कर रहे थे उनके विशय में ग्यान तो दुर्लब है कई कोई हमारे साथ चल तो नहीं कर रहा है कोई हम पर त्रिश्टी रख रहा है तुम्हें देखा होगा हूँ मैनी मैं तो इस्थिर था, तुम पर दृष्टी गई होगी मुझे फुस-फुस हाड सुनाईते रहे है यही हा रहे हूँ सक्ति शालिप्रतित होता है तुम्हें को सामना करना पड़ेगा नहीं, आकार में बढ़ा है. तोहीं सामना करना उसका. आकार प्रकार कुछ नहीं जामता, तुवे Jetzt सामना करना पड़ेगा. नहीं तुवे पड़ेगा. कुमार कारतिके, भला, हमारा पीछा कोई क्यों करेगा? इतना तो स्पष्ठ है सूरीदेव, कि कोई ये अवश्चे चाहता था, कि हम इस मार्क पर आएं. किल्टो यदि कोई ऐसा चाहता है, तो वो हो कौन सकता है? मुझे ने कहा ना, तुभी करना है. जब कोई अपने देवस्थान की मार्क से भटक जाता है, तो मंदिर का घंटा अपनी द्वनी से उसका मार्क दर्शन करता है. गनीश यहीर पिर आए, इसे पहले निकल लेते हैं, जब करूँ. हम उचेत मार्क पर ही है, आगे बढ़ी है. अचित का प्रभू आपने हमारे पीछे कोई थाव तो सत्य में कोई चाहता था कि हम इस मार्ग पर आएं किसने भेजा है तुम्हें कि यहां क्यों आये हो हमारे पीछे एसे नहीं बोलो है तो ये मेरी गदा बुलबाईगी तुमसे हाँ हम चोटें जरूरें पर दूर बल लिए हैं हम आगे बढ़ें तो धर्ती क्रम्पी तो जाएगी है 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 तो यह थे जर्ड़ें दर्दी कंपित हो गई हाँ मैं आमें तो मालू भी नहीं कि यह वास्तों इतने शक्ति सानी है हुआ हुआ हम हाथ में हिला देना तो पामंडर आजाता है यह वित्पाक आगे बड़ाया तो दूर जाके गिरोंगे वा भुर को learned मैसे नहिंक मैसे नहिं मैसे झानी रग अब इसका सामना करना होगा कार्थिके तब ही आगे बड़ पाओगे तुम अभी अभी तो घंटियों का स्वार सुनाई दिया था हमें अब अचानक से ये दोश्थ असुर कहां से उत्पन हो गया बावुबली कार्थिके का सामना मेरा बल्शाली असुर करेगा शक्त बावु तब ही मिलेगा उसके बावुबल का परीचे प्रभु ये जो है शत्रु है तो सर्मुझे आघात करने का आज्या दीजे करती के कौन है सुना है बहुत बल्शाली है सास है तो आगे आए और सामना करे शक्त बावु का तुम्हारे लिए प्रभु को आगे प्रहने क्या हो शक्ता नहीं तुम्हें तो मैं उनका स्यवक ही पराजित करूँगा रुकों वेरबाव। नहीं देवगा आप सभी यही मेरी प्रतिक्षा कीचे मैं अभी आया है एरसे ना पती इसने मुझे चुनावती दिये इसलिए इसका सामना भी मुझे ही करना होगा आप सामना भी मुझे ही करना भी मुझेष झाट पूहराँ आख चुनाओ प्रचॉब्यू आख कोज़िए प्रतो प्रत्वित्कुनाओ अंगा तुम्हें प्रत्मुनाओ यही गुझे जोप्रत्यों दियौक्यों अन्याम्चंट पूप्रत्यों हेले थेल में अभा मैंनो अभा ब रशाये है why the तुर्णा शेंडों को पेचो जए गार दो भी गिर! अधुट। सर्वताधु मां आप पुत्रकार्तिके की कितनी अध्भुत और सुन्दरकृती बनाई हैं तुम्हें अध्था तुम्हारे मन मंदिर में पुत्रकार्तिके उसी प्रकार वास करता है जैसे मेरे मन में प्रभु महादेव इसलिए तो इतनी अध्भुत कृती बनाई हैं तुम्हें सदा खुश रहो फुत्र ये प्रभु मुझे घ्यात नहीं कि मेरे साथ क्या हो रहा है मैंने तो बस आपकी मूलत बनाई है कि प्रतीप ऐसा होता है जैसे आप वास्तव में यहाँ है जिसे मेरे आज का नहीं कोई पहली का संबंध है आपसे युद्ध करना चाहते थे ना मुझसे तो आओ करो युद्ध युद्ध नहीं मुद्ध एक प्राहर परियात है तुमारे लिए इस पार नहीं बचोगे तो मिन्दों अब हमारा बाग्य में तुमारी रक्षा नहीं कर सकेगा यह असोर्त आत्यात भायंकर प्रमाणत हो रहा है मुझे क्या थे रभू आप देवताओं को उनके संकट से मेरी ब्राता जैन को दुष्ट असरों से मुख कराने अनेकों संकटों का दुष्ट असरों का सामना निर्भयते से कर रहे होंगे आत्यात दो आत्यात प्रमाणत प्रमाणत है कि यह क्या कर रहे है देव सेना पर्ठी कुमार कारतिके अपने किसी अश्र का आवाहन क्यों नहीं कर रहे है ऑज सादी की शक्ति शालिया सुर भीज दिया है मैंने यह बालब के वालब शक्त बायो का सामना नहीं कर सकेगा लाओ। बृष तर नोर भबSamur तो शाय भित्म हें lord भय असेना यदी मरी तड्नसक्राच०ात दिया जन्मुक प्रेचौ देया प्रोट प्रभू करते ही दिया जए ज यद्मे प्रभू करते ही दॉष जन्मुक क्रशकर करें जए संभव को कैसे संभव कर दिया इस बालक में आप जो भी कर रहे हैं उसमें मैं आपका ध्यान नहीं बढ़काना चाहती किन्तों मेरे मन में तो बस आप ही आप हैं कोई और विचार ही नहीं है मेरा स्वार आप तक पहुँच रहा है ऐसा आभास क्यों हो रहा है मुझे जैसे आप मेरे सामने ही हो और मैं आपके सामने स्वामी आप यह हो क्या रहा है यह असर तो अपशेश रहा नहीं तो फिर देव सिनापती इतने स्तब्द क्यों है प्राता के इस प्रकार स्तब्द होने का क्या कारण है प्रभाव से आपका सुर्फ सक्त्र बाहू का बाहू बन फीका पड़ गया जब तक उसका एक भी भाग क्रियानवित है वो मृत नहीं हुआ है इसलिए तो मैंने उसका चुनाव किया है यह दूर तो पुनरव जीवित हो गया और तेव सेनापती इस सबस्था में पूर आपकाल जीवित हो जीवित हो गया हम कि युख खूफ खूढकी चल्वान लो हज लो खूब न occupये अ ह Todo Puerto ंullen्ट पेङंक दंदे हो वंदे पहाँ कि म 182 वान इसा बाना करी जाराराम है हुआ। प्रें से प्रेजरी चैतिक नंना में रियन की चानवा जब भाते हो इंवा डिकने освию ऩोन काकी अईना जित हैoj खुछ औरता जऴ सते हैं手・ खुछ 상태 जित भी प्रहते है जो, पो! देवसेनापती कुमारकार्थिकेखी देश सेरापती कुवार कार्थी के की शक्त बाव जैसा योधा इस बालक के सामने दुर्बल पड़ गया ये वालक तो योधाओं का भी योधा है महा प्राक्रम आदवूत है मैंने कभी ऐसा योधा नहीं देखा दिव्यता इसके मुख मंदर पर दिखाई देती है इसका बल और योगिता इसकी दिव्यता का परमान है भाखन ने ब्राता को पहचानना आरंब कर दिया है आपने उचित कहा था प्रभू स्वामी कार्तिके के पराक्रम को देख उनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाएगा भाखन इस आयू में ही युद्ध कला और कोशल में इतना निपून नित्रित्व करने के लिए सर्वता योगिया है अहो अशूर होकर इस बाला की प्रसंसा वो भी अपने अशूर के मिरत पर कहीं आप असूर समराठ सूरा पदमन की शरण छोड़कर इसकी शरण में तो नहीं जाना जाते हैं नहीं नहीं कदापी नहीं शत्रू की प्रशंसा का आर्थ उसकी पक्ति करना कदापी नहीं होता अभी तो दो प्रिक्षाएं शेश हैं बाहू बल का धनी है तो क्या हुआ मानसिक रूप से कितना शक्ति शाली है यह जानना भी तो अवश्चक है ऐसी विकट चनोती प्रस्तुत करूँगा जिसके सामने इसकी मानसिक शक्ति असफल हो जाएगी चलिए अब आगे बढ़ते हैं जिससे हम संध्या होने से पूर्व मंदिर पहुँचकर पूजा कर सके मुशक जी चलिए हमें इनसे आगे वहां पहुचना होगा तत्रत्रिपथगान भिव्यां शीत दोयां अशयी वलां यहां का वायू प्रवा यहां के वातावरण और भिव्यता का अभास करा रहा है खेवल वायू ही नहीं देवराज यहां तो ये निरमल जल भी अध्यंत दिव्या और पावन है पावन तो होगा ही न जब ये दिव्यनदी स्वर्ण मुखी है ब्राता प्रभू के दर्शन के पहले दिव्यनदी स्वर्ण मुखी की पावन जलधारा में स्नान कर लीजिए इस जल को स्वयम रिशी अगस्तिय यहां लाये थे एक बार रिशिवर की मार्ग में ये स्थान पड़ा तो उन्हें यहां दिव्यता का स्वयम शिव का आभास हुआ तो उनकी इच्छा हुई कि वो प्रभु महादेव का अभिशेक करें किन्तु यहां सूखा था और जल का कोई स्त्रोत ना था किन्तु रिशिवर इस कमी को दूर करने के लिए प्रभु ब्रह्मदेव की तपस्या में लीन हो गए और अंतिता प्रभु ने स्वयम आकर उन्हें दर्शन दिये ए महर्जी आपके मन में समाई प्रभु भक्ति और पूजा की लालसा देख कर मैं अत्यंत प्रसंद हुआ प्रणाम प्रभु ब्रह्मदेव मुझे ग्यात है कि आपकी क्या इच्छा है आप निश्चिंत रहिए महादेव का कोई भी भक्त अब उनकी पूजा से यहां वन्चित नहीं होगा ये मेरा वर्दान है तकाल ब्रह्मदेव ने माता गंगा का आवाहन किया और वो अगस्तिय परवत पर प्रकट हुई अब जब गंगा तुल्ल नदी यहां अपतरित हुई है तो उसके तड़ पर अनेको तीर्थ स्थल और मंदर स्थित होंगे उगते सूर्य की किर्णों को प्रति बिम्बित करने वाली इन नदी को स्वर्ण मुखी कहा जाता है और ब्रह्मदेव के वचन अनुसार उनके तड़ पर अनेको महान तीर्थ है वो तीर्थ भी जिसे ढूड़ने आप निकले है कथा रोचक है किन्तु गणेश मैंने कहा न कि मुझे तुम्हारी किसी सहायता की कोई आवशक्ता नहीं मैं स्वर्ण की सहायता स्वर्ण कर सकता हूँ स्वर्ण का मार्क स्वर्ण ठून सकता ब्रादा मुझे तो यहां कोई शीवधा मत्वा मंदिर दिखाए नहीं दे रहा है किन्तु मंदिर की गंटियों का स्वर्ण तुम इसी दिखाए दिया थी यति मंदिर यहां नहीं है तो फिर कहा है जब मुझे मंदिर के घंटों की द्वानी सुनाई दी थी तो मुझे मंदिर की जलक भी दिखाए दी थी मेरे विचार से थोड़ा आगे जाने पर ही हमें कुछ स्पष्ट हो पाएगा इसलिए हमें नदी के साथ आगे बढ़ना चाहिए उचेत है देव से ना पती किन्तु हम कैस दिशा में आगे बढ़े ताई और या फिर बाई और ब्राता दुविधा में हैं तो मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए मैं जानता हूँ गणिश तुम मेरी सहायता के लिए ततपर किन्तु मैं ये कारे स्वैम करना चाहता हूँ देवराज मेरे विचार से हमें इसी दिशा में जाना चाहिए प्रभू, स्वामी कार्ति के तो उचे तिशा में नहीं जा रहे है कीजिए प्रभू ओ, सूज गया उपाए मुशक जी, कभी कभी हम प्रभू महादेव को यहाँ वहाँ ढूनते रहते हैं किन्तु सत्य तो यह है कि प्रभू के आठ प्रमुख स्थान है प्रभू महादेव ने अपने आठ रूपों में आठ स्थानों पर अपना निवास स्थापित किया प्रथम फास थे पंचभूद, अर्थात, वायू, जल, अगनी, प्रित्वी और आकाश प्रभू ने जिन अन्य रूपों का चुनाव किया, वो थे सूर्य और चंद्र और आठ में थे पशू, अर्थात, स्रिष्टी के सभी जीव और ये आठ तत्वतों स्रिष्टी में सर्वत्र व्याप्त हैं इसलिए इनका चुनाव कर प्रभू पशूपती नात ने इन आठों रूपों में स्रिष्टी के कण कड में वास करने का निर्ण लिया और प्रभू महादेव के ये आठ रूप अश्ट मूर्टी कहलाते हैं इन अश्ट रूपों में से प्रभु महादेव ने इस नदी के तट पर वायू रूप में प्रकट होने का निर्ण लिया ये बताने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद गनिश किन्तो अब हम स्वयम ही वहां बहुँच जाएंगे अवश्य भ्राता, मुझे इसमें तनिक भी संदेह नहीं, क्योंकि प्रभु महादेव यहां अपने वायू रूप में है इसलिए मात्र उनका आभासी उन तक ले जाएगा वायू तो चारों उर से आ रही है किन्तो यह पत्र वायू प्रवा की विपरीद दिशा में बह रहे है चमा करें प्रभु, मात्र पत्र ही नहीं, यहां का कणकण विपरीद दिशा में पढ़ रहा है यह कैसे संभाव है, प्रभु वो बेल ब्रिक्ष को देखिए बेल पत्र पुष्प, यह तो एक मात्र प्रभु महादेव की ओर ही आकर्षित होते है और यहां, वो वायू के नियुमों के विपरीज जाकर, अपना स्वाभाविक आचरण ही कर रहे है जो केवल चमतकार से ही संभाव है और यह चमतकार तो केवल वही कर सकते हैं जिनका वायू के नियुमों पर भी नियंतरण है अर्थात हम उचे दिशा में ही जा रहे हैं देवगाई एक मंदिर की आकरिती तो दिखाई दी मुझे वायू जो हमें मार्ग दिखा रही है दिव्य है क्योंकि प्रभू ने स्वयम वायू देव की तपस्या के परिणाम स्वरूप अपना वायू रूत धारन किया था वो अपने तप में इतने लीन हो गये उनका तप इतना शक्तिशाली और प्रचंड हो गया कि संपूर्ण स्रिष्टी पर उसका प्रभाव पढ़ने लगा और चारों दिशाओं में एक बवंडर की स्थिति उत्पन्न हो गई शीग्रवो बवंडर रूपी वायू प्रवाः त्रिलोग तक भी पूँच गया याँ प्रवच होumuz वाँ पाँ क्यालाश में इस प्रकार के बवंडर का भला क्या आर्थ है ओू नमाश प्रकार कीजया है ओूंडर माश शीबाए ओूंडर माश शीबाए प्रभु महादेर ये आप ही की कृपा है जिससे बवंडा नियंत्रित हुआ है प्रभु महादेव ने उस संपून वायू तत्व को अपने भीतर समाहित कर नियंत्रित कर लिया और वायू से उत्पन उस बवंडर को साध कर प्रभु ने स्वयम को भी परिवर्तित कर लिया और वायू मूर्ती रूप में वायू देव को दर्शन दिये प्रभु प्रणाम प्रभु प्रणाम प्रभु मैं करतार्थ आपके दर्शन पाकर वायू देव पूर्ण होई आपकी तबस्या से आपकी तब की उर्जा का नुभव केवल मैंने ही नहीं किया अपी तो समस्त शिर्ष्टी ने उर्जा का नुभव किया है इसलिए मैं प्रसन होकर आपको ये वर्दाम देता हूँ वायू शिर्ष्टी में जीवन का आधार बनने के साथ संसार में हर स्थान पर व्याप्त रहेगी प्रभू आपका वायू मूर्ती रूप में दर्शन देना मेरे लिए किसी बड़े वर्दान से कम नहीं है मेरे तब का इससे बढ़कर और कोई उदेश्य नहीं था उदेश्य और कारण दोनों समाईत हैं आपके तब में वायू देव आपको तो ये ग्याद है कि स्रिष्टी में कोई भी खटना अकारण नहीं होती आपके तब के परिणाम सुरू आने वाले समय में ये वायू रूप मेरी अश्ट मुझ्टियों में से एक होगा और आपका ये तब स्थल मेरे पंच भूत स्थलों में से एक होगा जहां मैं स्वयंद हूँ करपूर लिंग के रूप में प्रकट होकर सदय विराजबान दो होगा उस दिन से प्रभू महादेव अपने वायू भूत लिंगम रूप में यहां पूजे जाते हैं और फिर ये स्थान श्री काल हस्ती के नाम से विख्यात हुआ किन्तु श्री काल हस्ती ही क्यों है अवश्य इसके पीछे कोई कथा होगे अवश्य है इसके पीछे भी एक कथा है किन्तु एक नहीं श्री काल हस्ती से संबंदित चार महत्व पूर्ण कथाए है कि कैसे इस मंदिर का नाम पड़ा और किस प्रकास श्री काल हस्ती आने वाले भक्त मोक्ष प्राप्तकर स्वयम प्रभु महादेव में समा गए तो वो कथा है इसना ये न प्रभु श्री काल हस्तेश्वर प्रभु का ये नाम उनके तीनों भक्तों की अगाद भक्ती के कारण पड़ा है प्रभु के ऐसे महान भक्त अवश्य कोई महारिशी ही रहे होंगे नहीं महर्शी नहीं थे तो क्या वो असूर थे वो मंदिर वन के मध्य में है तो संबवतर वो तीनों भील या आखे ठक होंगे नहीं मानव योनी के हों ऐसा सोब भागे भी नहीं था उनका बालक है तो बालक की भांती कथाएं सुनने दो इसे गनेश से मैं तो अपना दूसरा अस्तर क्रियाविंत करता हूं उसके विरुद अस्तर कैसा अस्तर विष्णू जो अस्तरू का परमशत्रू है उसका ये परमभक्त यहां क्या करने आया है कुछ तो आज से अवस्य है इसका सूचना है इसकी पास या कोई यूजना इसी ग्याद करना होगा ग्याद तो मैं कर ही लूँगा क्योंकि किसी के मन को पढ़ना मुझे रहली भांती आता है जो देवता बंदी नहीं है वो देव सेनपती कुमार कार्थी के साथ एक विशेश यात्रा पर है जिसके अंत में एक पीशन युद्ध होगा इसी लिए प्रथम पंजबूत शिवलिंग की यात्रा संपन होने तक मुझे विश्व शान्ती के लिए यगनव करना होगा क्या प्रशन पूचा था तुमने क्या होगा मेरा अगला है तो सुनो इस देव रिशी का यग्य ही होगा वो आस्त्रा यग अस्त्रा रिशी कुछ समझ में नहीं है यदि मनुष्य भी नहीं थे वो तीनुष्य भक्त तो और कौन थे श्री काल हस्ती के श्री का अर्थ है एक मकड़ा हाँ, कितना भी अविश्वस्निय क्यों ना हो किन्तु उनका प्रथम भक्त एक मकड़ा ही था तो वो मकड़ा उसी शंट प्रभू के कश्ट को हरने के प्रयास में जुच जाता पर फिर किसी भी अन्य भक्त के समान ये उस मकड़े भक्त की परिक्षा का समय था उस दिन सूर्य देव की किरिणे इतनी तीवर और तीक्षन थी कि वो मकड़े के जाल को अपने ताप से जलाने लगी और उसके सभी प्रयासों के बाद भी वो अपने जाल को सुरक्षित नहीं रख पा रहा था तो क्या उस भक्त ने आज सफलता स्विकार कर ली? नहीं वीर बाहुजी, किसी भी सच्चे भक्त के समान उसने अपने प्राणों को दाउं पर लगा दिया किन्तु अपनी भक्ती पर आज नहीं आने दी वो अग्नी बुझाने जाले के उस भाग पर पहुँच गया जहां अग्नी का प्रभाव था और अग्नी को शांत करने के प्रयास में वो स्वयम आहत होने लगा किन्तु रुका नहीं ये तो मात्र उस भक्त की परीक्षा थी शिवलिंग का स्पर्ष होते ही उसे प्राणदान प्राप्त हुए आप्राणदान प्राणदान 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 प्राणदा प्रभु महादेव उससे इतने प्रभावित थे कि उन्होंने उस मकड़े भक्त से पुना वर्दान मांगने को कहा एक छोटी से किर्ट को भला, क्या वर्दान चाहिए होगा? प्रभु की भक्ती, भक्तों में भेद नहीं करती, फिर चाहे वो कोई मनुष्य हो या छोटा सा की, उसकी भक्ती ही उससे सच्चा भक्त बनाती है ये तो उस मकड़े भक्त ने प्रमानित करी दिया था, इसलिए मुझे पूर्ण विश्वास है कि उसने मांगा भी वही होगा जो एक सच्चा भक्त मांगता क्यों गरनेश? हाँ भ्राता, भक्त मकड़े ने सयुद्जी मुक्ती का वर्दान मांगा वाट्स, मैं तुम्हें सयुद्जी मुक्ती का वर्दान देता हूँ इतना ही नहीं, मैं तुम्हें ये भी आशीष देता हूँ कि यहां जो भी सच्ची निष्ठा से भक्ती करेगा वो मनुश्य हो, अथ्वा कोई जीव, चीटी हो, या विशाल का एगज उसे मुक्ती प्राथ होगी, और मेरे साथ सदे तुम्हारी पूजा होगी हे श्री ज्यानमूर्थी गणेश जी, श्रीकाल हस्ती में श्रीर नाम कैसे जुड़ा? ये तो ग्यात हो गया मुझे, किन्तु काल और हस्ती, ये शब्द निकी उत्पत्ती कैसे हुई? जैसे वो मकड़ा प्रभू का भक्त था, वैसे ही एक काल, अर्थात एक सर्प और हस्ती, अर्थात एक गजभी महादेव के भक्त थे प्रत्य एक भोर में वो गज हस्ती, पुष्प गुच्छ और बेल पत्र के साथ अपनी सून में जलने कर आता था और फिर संद्या में काल नामक सर्प भी आया उस सर्प के अनुसार वो पत्र और पुष्प प्रभू के योग्यना थे तो उसने प्रभू के स्थान को स्वच्छ किया, फिर शिवलिंग को मणियों से सज्जित किया और प्रभू पूजा में रम गया और जिस प्रकार काल को हस्ती गज की पूजा पद्यती नहीं भाती थी उसी प्रकार गज हस्ती को काल की पूजा से कोई लगावना था वो काल की लाई मणियों को पत्थर समझ दूर फेंग देता था और काल उसके पुश्पों को ऐसा कुछ दिनों तक निरंतर चलता रहा इंतु एक दिन प्रोधित होकर उस गज ने मणियों को जलाशय में फेंग दिया जब रातरी में सर्प वहां पहुँचा तो वो प्रभू के शिवलिंग के निकट पुश्प और पत्र देखकर बहुत निराश हुआ उसने अपने अनुसार उस थल को स्वच्छ किया फिर उसकी प्रतीक्षा में वही स्थित हो गया जिसने उसकी मणियों को हटाया था और फिर अगली भूर दोनों शिव भक्तों में युद्ध छिड़ गया झाल के पत्र दोन छोन Пात्म झाल के युच्छ गली भत्र चाईबू झाल झाल left झाल! सर्प और गज के इस भीशन युद्ध में वो अवस्था भी आ चुकी थी जब उस असहनिय कश्ट को सहन कर पाने में असमर्थ वो गज अपनी अंतिम श्वा से गिन रहा था और फिर एक उश्प उठाकर शिवलिंग के निकट पहुँच गया और सर्प भी मणे उठाकर प्रभू के निकट कल ला हूँ जब दोनों के प्राण लोटने लगे तो मकड़े भक्त के समान काल और हस्ती दोनों ने सयूजी मुक्ती ही मांगी उनकी इस भक्ती से प्रभावित होकर प्रभू महादेव ने उन्हें मात्र मुक्ती ही रही दी अपितु एक अनूठा आशिश भी प्रदान किया मुक्ती के साथ मैं तुम दोनों को यहाँ एक विशे स्थान देता हूँ आज के बाद तुम दोनों के ना मेरे नाम से जूड़ जाएंगे और तुम दोनों के चिन मेरी इस शिवलिंग के उपर होंगे इसीलिए उन तीनों भक्तों के सम्मान में प्रभु के इस मंदिर का नाम पड़ा श्रीकाल हस्ती श्रीकाल हस्ती की जए श्रीकाल हस्ती की जए तुमसे प्रभु श्रीकाल हस्ती की ये कथा जान कर मन बड़ा आनंदित हुआ गणेश किन्तु अब हमें संध्या आर्थी के लिए मंदिर की ओर बढ़ना चाहिए नहीं नहीं ब्राता मैंने अभी तक आपको वो मुख्य कथा तो सुनाई ही नहीं है जिसका संबंध पाशु पतास्त्र से है जिससे आप सुरापदमन का वद कर सकेंगे और मात्र पाशु पतास्त्र ही नहीं इस कहानी के माध्यम से मुझे आपको विवाह के लिए भी तो मनाना है मा जब प्रभु महादेव किसी ऐसे कार्रे के लिए कही प्रस्तान करते हैं तो आप अपना समय कैसे रतीद करती हैं ये कैसा प्रश्णों कुछ लिया मैंने खौता क्या सोचेंगी तुम्हारे इस प्रश्ण का अर्थ मैं समझती हूं पुत्री हो ना हो तुम भी पुत्र कार्थिके को अपने स्वामी की रूप में स्विकार करने लगी हूं पुत्री जब महादेव ऐसे विशेश कार्यों के लिए बाहर जाते हैं तो मैं उनके कुशल शेम के लिए पूजा में व्यस्त रहती हूं इससे मेरा ध्यान भी बटा रहता है और में किसी भी कारण से उनका ध्यान नहीं भटकाती किन्तु मैं मैं अपनी मन को कहां व्यस्त रखूँ तुम भी अपना ध्यान लगाने के लिए महादेव का सोला सोंबार का व्रत कर सकती है इससे तुम्हें अपना मन चाहा वर भी मिल जाएगा और तुम उसके हित में पूजा भी कर सकोगी संधिया वंदन में तो अभी बहुत समय शेशे भराता आप कहें तो मैं पाशु पतास्त्र की कथा भी सुना दूँ हाँ गणेश सुनाओ पाशु पतास्त्र महाभारत के लिए अत्यंत आवश्यक था इसलिए महादेव के महाभक्त अर्जुन जो महाधनुर धारी थे उन्होंने यहाँ अपनी तपस्या आरंभ की किन्तु बाद में उनकी तपस्या के कारण पिताश्री महादेव और उनके बीच युद्ध छड़ गया लेवरिशी का विश्व शान्ती के लिए यग्य जितना विशाल होगा जनवती भी उतनी विशाल होगी उस बालक कार्थी के के सामने या जब वो कार ये करेगा जो मेरा शक्ति शाली या सोशक्त पाहू नहीं कर सका नारायन अवतार श्री कृष्ण की प्रेड़ना से पांदू पुत्र महारती अर्जुन ने पाशु पतास्र प्राप्ती के लिए जगत-पिता महादेव की तपस्या आरंभ की तनोती धर्मम, विधुनोती कलमशम, हिनस्ती दुखम, विदधाती सनमदम, चिनोती सत्वम, विनिहंती तामसम, तपो अत्वा किमना करोती देहि नाम अर्थात तब धर्म का विस्तार ही नहीं करता, अपितु दुख का विनाश भी करता है, साथ ही अस्मिता भी देता है, और सत्व का संचय करता है तब से सब कुछ संभव है उसी प्रकार महारती अर्जुन की तपस्या के चरम ने असंभव को संभव किया उनके जाब से कैलाश ही नहीं, महादेव भी अचूते नहीं रहे क्या हो अपरी है? आप किन विचारों में मागन है? स्वामी, अपार शक्ति के साथ अपार दायत्व भी निभाना पड़ता है अपने तप के फल स्वरूप महारती अर्जुन को पशुपतास्तर प्राप्त होगा किन्तु स्वामी, क्या महान धनुर्धारी अर्चुन सदा इसका प्रयोग अपनी बुद्धी मानी से और न्याय के लिए ही करेंगे? ये तो हमें तभी ग्याद होगा देवी, जब अर्जुन की परिक्षा होगी ओम नमस्षिवार ओम नमस्षिवार इसी मध्य दुष्ट दुर्योधन ने वाराह मुकासुर को अर्जुन के तबको भंग करने के लिए भेजा ये कोई साधार अर्णवारा तो नहीं है प्रभू झाल आमस्षिवार अर्णवप्ट झाल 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 ओूं दमाश्षिवाई रुको, वो मेरा आखेट है, तुम उसका बत नहीं कर सकते योद्धक आस्त्र एक बार उड़ गया, तो बिना वार के नहीं चुक सकता और मैं अपना धनुष्ट कदा भी नहीं चुकाऊंगा वास्तफिक योद्धा और आखेटक बातों में अपना समय नश्ट नहीं करते अपना लक्षे सादो और संभव है तो मुझसे पहले उसका वद्ध करो अपना समय है झाल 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 आती उत्तम था स्वामी एक ही बार में आपने इतने विशाल और भयंकर वारा का आखेट कर दिया देवी आप से भूल हो रही है मेरा बान है इस वारा के अंत का कारण आप एक कुशल यो धावश्य है किन्तु परहार तो मेरे बान ने भी किया है इस लिए मुझे विश्वास है इसे आहात भी मैंने ही किया है आपको विश्वास है और मैं अपने बान के वार को लेकर पूर्ण रूप से अश्वस्थ हूँ जब दोनों बानों ने एक ही समय पर इस पर आघाद किया है तब तो ये मृत्वारा ही बता सकता है कि इसके प्रान पखेरू किसकी आघाद से निकले है जो आखेट करते हैं उन्हें भली भाती ग्याद होता है कि आखेट होने वाला जीव उनके ही बान से मृत्यू को प्राप्थ हुआ है खेंट तुंत हरेक तपस वे तुम्हें भाला कौन श्रेष्ट धनुधारी मानेगा और कौन स्विकार करेगा कि तुम्हारा बान ही सफल हुआ है उचित का तुम्हें बिना प्रमान के कौन स्विकार करेगा इसलिए मैं तुम्हें चनौती देता हूँ आओ युद करो मुझसे और प्रमानित करो कि तुम्हारा कौशल और तुम्हारे बाड़ों की शक्ती मुझसे स्वेश थे और जो भी इस युद में विजेव राप्त करेगा आखेट भी उसी का प्रमानित होगा महायोध्ध अर्जुन को ये ग्यात ही नहीं था कि उन्होंने कीराट अवतार में प्रभू को चुनौती देकर स्वयम अपनी परिक्षा स्विकार की थी मेरे साधारन बाण ही तुम्हें पराजित करने के लिए प्रयाप्त हैं साधारन बाण का सामदा मैं भी साधारन बाण से ही करूँगा एक साधारन अखेटक के बाण में इतना समर्थ हैं मेरे धातु बाण को इसका बाण नहीं रोक सकेगा संपुर्णम्न सचात्रवा कर्सक्रवा लिए प्रेटक का बाण लिए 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 कदाचित तुम्हें लेकर मेरा अनुमान उचित नहीं था श्रेश्ट धनुधारी हो तुम अलो, अब मेरे परमशक्तिशाली बाणों का सामना करो मैं प्रस्तत हूँ उचित है पायु अस्त्र अर्जू का युद कौशिल उसका सामर्थ यात्ति उत्तम है किन्त उसकी परिक्षा विशेश है बस बहुत हुआ अब मैं अपने महांता मस्तर का प्रियोक करूँगा उप्रमास्तर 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 अरजुन को बले घ्यात नहों किन्तु मैं उसके द्वारा ब्रहमास्तर का प्रयों महा देव पर robusti नहीं होने दुगा ब्रहम देव मेरी प्रात्ना क्यों नहीं सुन रहे हैं मुझसे एतनी प्रतिक्षा क्यों करवा रहे हैं ब्रहमास्त्र का प्रियोग अंतिम विकल्प है ब्रहमदेव ब्रहमास्त्रों क्रियानवित ना भी करें तो भी मैं अपनी समस्त पोशक्ति का प्रियोग कर इसे क्रियानवित करूँगा मुझे ग्यात है कि इसका विप्रीत प्रभाब मुझे पर में पड़ेगा किन्तु अब मेरे समख्ष दूसरा विकल्प नहीं है अरजुन के इस निरना कार्थ यह है कि मैं भी उसे ब्रहमास्तर के प्रयोक से नहीं रोख सकूँगा उसकी समख्ष शक्ती छिन पड़ रही है फिर भी पराजे स्विकार नहीं है उसे स्वामी अब भ्रहमदेव के सम्मान में भ्रहमास्त को नश्ट नहीं करेंगे फिर उस महास्तर का सामना भलग कैसे होगा स्वामी एक बड़ इडि़ प्रहमें प्रहमास्त का सामना भог मत बना भी प्रहमास्त वामी अथर प्रहमास्त वामी अथरो नहीं करेंगे वार्या करेंगे मैं, मेरे सभी बार, यहां तक की ब्रमास्तर भी, यहां कैसे पहुच गए? कौंता हु कि रात। जो भी हो तो माया वही कि रात। अब मैं तुम्हे अवश्य पराजित करूँगा। वहां कि अेहां आगि याद। कि कुक रात। कि अरात। यहां लगां देख प्राजिक यहां दिल्क महादेव प्रभू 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 महादेव महादेव मुझे शमा करें प्रभू भूल हुए मुझसे आपकी तपस्या कर रहा था और आप पर ही वार करने का दुस्तास कर बैठी और मैं शमा करें प्रभू मेरे दिव्यास्तर जब विफन होने लगे तब ही मैं समझगे कि किसी आतियंत दिव्ये और शक्ति-शाली व्यक्तितसे मेरा सामना है किन्तु योधा युद्ध के मद में नहीं रुख सकता हन्यत्या वो मेरा मेरे युद्ध कौशन और मेरे शस्त्रों का अपमान होता इसलिए मुझे पर दया करें प्रभू और शमा कर दे शमा कर दे मुझे प्रभू पुत्र अर्जुन मेरी परिक्षा में सफन हुए तुम तुमने एक वीर योधा के धर्म का पालन किया पाश्यू पतास्त्र के लिए सरवता योग्य हो तुम प्रभू अब आपके दर्शन प्राप्त हो गए मुझे तो अब और कुछ पाने के इच्चा कहां शेश रही अब तो ये के क्रिपा कीजिए प्रभू मुझे सयोचे मुक्ती अर्धात परम मुक्स का फर्दान दीजी ईश्वर हो या कोई छोटे से छोटा जी संसार में सभी के लिए कर्टब्वे निर्धारित है तुम्हारा कर्टब अभी पूर नहीं हुआ है पुद्र तुम्हारी भक्ती सच्चे निष्ठा और योगी योधा के गुन से अत्यंत प्रभावित हुआ हूँ मैं इसलिए मैं तुम्हें युद्वे प्रियोग करने है तू वो पाशुपतास्तर प्रदान करता है जिसमें सभी जीवों की शक्ति सम्हाई थैड़ कुंति पुत्र एक मात्र तुम ही से थामने इसका वार करने और लोटाने में समर्थ हो ते लोग भी कोई भी ऐसा नहीं जो इसका सामना कर सके इसलिए इसका परहार शक्ति शाली शत्रूओं पर ही होना चाहिए उन से कम किसी योद्धा पर इसका प्रियोग शिर्ष्टी के अंत का कारांपी बन सकता है जै शिवशंकर जै गंगाधर करोणा कर करतार हरे करोणा कर करतार हरे जै शिवशंकर जै गंगाधर करोणा कर करतार हरे जब इस चन्न अपने करतवे बूल करने पर तुम उसके फल्स रूप अगला जनम पाओगे तब उस चन्न में तुम है मोक्ष की प्राप्ती हो इश्वर हो या कोई छोटे से छोटा जूनत संसार में सभी किरे करतवे निर्धारित है मुझे सफलता गुरुवय के शियात्रा को संपन कर पशुपतास्तर प्राप्त करना होगा तब ही मेरे जीवन का उतेश्य कोन होगा मुझे विश्वास हो गया है कि मेरे जीवन का उतेश्य आपसे चुड़ा और मैं आपके करतवे में आपकी साहयक बनूं तो मैं आपके कर्तवे की मद्दे आधा कैसे उत्पन कर सकते हैं। इसलिए अब मैं आपके विचारों में डूबी नहीं रहोंगी। अभी तुम्हें मा के बताई सोला सोमार व्रत में व्यास्तर होंगी। आपका आशिवाद होगा तो मुझे अपने व्रत में सफलता प्राफ्थ होगी। इसलिए मुझे आपका आशीश दीजी। पुत्री दे सेना पुत्र कारते के के लिए पूर्ण रूब से सुयोगे हैं। अब शीगरे इन दोनों का विवा कर देना चाहिए। तो ब्राता इस प्रकार वीर अर्जुन को पाशु पतास्त्र प्राप्त हुआ। इसलिए प्रभु महादेव के कीराट अवतार को प्रभु पशु पतेश्वर भी कहा जाता है। और उन्होंने अर्जुन को मात्रवो महास्त्र ही प्रदान नहीं किया। अपितु उन्हें भावी जन्म में मोक्ष का वचन भी दिया। तो फिर क्या अर्जुन का पुनर जन्म हुआ प्रभु गणिश जी। हाँ हुआ और इस जन्म में भी सयुज्य मुक्ती पाने के लिए उन्हें बहुत कठिन परिक्षा का सामना करना पड़ा। क्योंकि इस जन्म में उन्हें किसी भी इश्वर में कोई आस्था नहीं थी। और उनके पुनर जन्म की कथा भी अत्यंत रोचक है। इस कठा की शुरुवात एक कभीले से होती है जिसके राजा व्याद राज नागा को कोई संतान ना थी। मैया को प्रणाम करता। आज के दिन का अखेट स्विकार करे मा और एक क्रपा और करे मा मुझे उत्रा धिकारी दे। पेरा ये दुख हर ले मा क्रपा करे मा क्रपा करे। जगत पिता की लीला अप्रम पार है। उन्होंने अरजुन की आत्मा को अगले जन्म के लिए जागरित किया। और जगत माता ने उसे एक परिवार दिया। बढ़ कि общем आत्मा क्रपा पूलिए उन्होंने पूलिए झालिए राल को शंक में συुट समे प ही कौला कि लिसले आत्मा का ह। पार भी आत्मा कि पियों धत्ति dedicate साथ से आत्मा लाह ह। बवार रॉब गलिन धि motif जळस्त बड़त कु़ती की मा खु़ते जगती अच्चे सानिज ओिर के सकती नहां नहांग bolे पार्षा उप दोर्भार घच्पलाई ८ मेराजोफी कर दोर्ण कि दित तकstal को कि कि अुछ अच fitशतीा Selे नहांग स्लंदोर सकतर सaria व्याद राज नागा को मा की कृपा से उत्तरा धिकारी प्राप्त हुआ शान्त हो गया, मेरी भुजाओं में आते ही ये शान्त हो गया ये मा की कृपा है, ये मेरा ही पुत्र है, ये मेरा ही पुत्र है, ये मेरा ही पुत्र है और जब वो अपने कबीले लोटे, तो सब पहले से ही आनन्दे थे, क्योंकि उसी समय उनकी रानी ने एक पुत्री को जन्म दिया था महराज, मय्या की कृपा हुई है आप पर, पुत्री हुई है आपको मय्या की कृपा की वर्षा हुई है मुझ पर, उत्रादिकारी भी मिला और पुत्री भी नाचो माता की कृपा में अब उन्हें पूर्ण विश्वास था और राजा अतियानन्दे थे वो अपनी पुत्री लीला और उस बालत फिन्ना की जो उन्हें बन में प्राप्त हुआ था, दोनों का लालन पोशन बहुत स्ने से करने लगे और उनकी इच्छा थी कि उचित आयू पर वो उन दोनों का विवाह करवा दें फिन्ना, आजो, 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 आजो और सामने देखकर निशाना साथना है हाँ, हाँ, समझ गया आखेज करना तो तुमारा भी धर्म है चलो, अच्छा है, तुमारे होने वाले पती के साथ में तुम भी धनुष विद्या सीख लोगी जाओ, लेवा वो धनुष लो, और साथो निशाना आप चलो प्रणाम मैया, आशिष दीजे प्रभू जी दी रहो फिर्ना, तुम्हें प्रभू और मैया से आशिरवाद नहीं लेना मिट्टी के सामने क्या जुकना, इनसे क्या मिलेगा फिर्ना मेरे राजा, मेरे मुखिया का आशिष उमझे इतना ही अधिक है मेरे लिए जाओ, सादो निशाना अच्छा है, बहुत अच्छा है धनुश्पान चलाना तो जैसे तुम चन्म से ही जानते ऐसे नहीं, ऐसे ही सामने द्रिष्टी रखो और सादो निशाना नीला, और अभ्यास करो नहीं तो चूक जाओगी आखेट हाथ से निकल जाएगा और तुम भूखी रह जाओगी जब तुम हो, तो मैं भूखी क्यों रहूँगी भला तुम आखेट करोगे और जो तुम लाओगे, वो मैं खाकर प्रसंद रहूँगी फिर से लक्ष सादो, और छोड़ दो बाँ अनेक योद्धा मेरी द्रिष्टी के सामने से निकले किन्तु अपने संपूर जीवन में थिन्ना के समान कुशल धनुधारी मैंने नहीं देखा जैसे ये पिछले जरम से ही युद्ध कला सीख कर आया हूँ व्यर्थ में निर्जीव शीला आकरिती के सामने चुकना छोड़ दूँ कदाचे तुम्हारा भे लाक्ष सुद्वर जाए जेने तुम मात्र निर्जीव शीला आकरिती कहते हो वो मेरे भगवाल है मुझे उनमें विश्वास है और मुझे विश्वास है मेरी भुजाओं पर मेरे अस्त्रों पर और कदाचे दिसलिए मैं अधिकुत्तम धनुदारी पच्पन से इसे समझा रहा हूँ इश्वर भक्ती का महत्तो समझा रहा हूँ किन्तु इस पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता और अब जब इसका राज्य विशेक इतना निकट है तो ये प्रभू में मैया में आस्ता कैसे रख सकता है जहां एक और थिन्ना को इश्वर पर बिल्कुल भी आस्ता नहीं थी वहीं दूसरी और नीला की भक्ती प्रगाड होती चली गई राजा नागा ने उन्हें माता की कृपा समझ कर स्विकार किया था किन्टू वो थिन्ना से कभी इश्वर सकता उनकी भक्ती स्विकार नहीं करा सके दो इतने विपरीत व्यक्तित उनके मध्य विवा संभाव ही कैसे था विवा के उपरांत व्यक्ति के जीवन में कितने अद्भुत परिवर्तन आते हैं मैं यही तो आपको दिखाना चाहता हूँ ब्राता जिससे आप शीगर विवा करने के लिए तयार हो जाएं क्या हुआ गणेश आप किस स्विचार में डूप गए हो तूँ विवा एक यात्रा है जिसमें स्त्री और पुरुष एक दूसरे को जानते हैं समझते हैं यह यात्रा कभी उन्हें आनंदित करती है तो कभी असंतोश का आभास भी कराती है किन्तु शुब और बड़े उद्देशी के लिए दोनों पती-पत्ने इस यात्रा पर निरंतर आगे बढ़ते रहते हैं धिन्ना और लीला में मत भेद अवश्य थे किन्तु मन भेद नहीं दोनों एक दूसरे को स्विकार करते थे फिर एक दिन उन दोनों के विवाह का समय आ ही गया अभी भी समय है तो मुझे अभी भी अस्विकार कर सकते हो क्योंकि विवाह के उपरांध भी मैं अपना भूजा पाथ करदा भी नहीं छोड़ूंगी यदि तुमारे इश्वर हमारे संबंद के मद्धे ना आए तो तुम्हें पाकर मुझे आती प्रसंता होगी जाओ अपनी मैय और अपने भगवान से आशीश लेलो मैं यहीं प्रतिक्षा करूँगा आज भी रुकोगे आज मैं तुम्हें अपनी पुत्री ही नहीं सौफ रहा हूं अपि तु व्याद राज भी बना रहा हूं मा के सामने इस महायोध्या थिंडा को मैं कभीले का सर्तार बनाता हूं आगे बढ़ो थिन्ना मा के सामने मेरी पुत्री और राज सिंगासन को सुईकार करो नहीं नहीं नहीं